तो आज हम बात करेंगे Debye huckel onsager curve के बारे में। प्रीवियस लेक्चर में हमने पढ़ा था FACTORS AFFECTING ELECTROLYTIC CONDUCTANCE, जहां पे हमने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्टर पढ़ा था डाइल्यूशन। तो आज हम डाइल्यूशन के रिस्पेक्ट में ही बात करेंगे Debye huckel onsager curve. अगर आपने पिछली वीडियो नहीं देखी है तो ऊपर आई बटन में वो वीडियो आ रही है, आप उसे जाकर के वहां से पहले देख के आइए, नहीं तो आप इसको समझ नहीं पाएंगे। तो हमारा टॉपिक है Debye huckel onsager curve. देखते हैं क्या होता है Debye huckel onsager curve. तो एक एग्जाम्पल के थ्रू ले रहे हैं दोबारा से। देखो यार जरा, अपने पास एक कंटेनर है और उस कंटेनर में क्या है, पानी है। अब आप यहाँ पर दो तरह के इलेक्ट्रोलाइट को यूज करोगे, एक आप यूज करोगे वीक इलेक्ट्रोलाइट और एक आप यूज करोगे स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट। अब स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट कौन से इलेक्ट्रोलाइट्स होते हैं? वो इलेक्ट्रोलाइट्स जो वाटर में कंप्लीटली आयोनाइज हो जाए, वो कैसे इलेक्ट्रोलाइट है? स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट है। वीक इलेक्ट्रोलाइट कौन से इलेक्ट्रोलाइट होते हैं? वो इलेक्ट्रोलाइट जो वाटर में कंप्लीटली आयोनाइज नहीं हो रहे, तो वो है हमारे वीक इलेक्ट्रोलाइट। तो Debye huckel onsager curve में हम इन दोनों तरह के इलेक्ट्रोलाइट्स के बारे में बात करेंगे। जरा आप खुद से सोच के बताइए, अगर मैं इसमें स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट की बात कर रहा हूं, अगर मैं strong electrolyte like NaCl, KCl, HCl, NaOH, ये सब स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट है। तो अगर मैं स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट की बात करूं तो जैसे ही मैं उसको पानी में डालूंगा वो कंप्लीटली आयोनाइज हो जाएंगे, और अगर वो कंप्लीटली आयोनाइज हो जाएंगे तो उनकी CONDUCTANCE क्या होगी, ज्यादा होगी। लेकिन अगर मैं वीक इलेक्ट्रोलाइट की बात करूं जैसे एसिटिक एसिड CH3COOH, तो जैसे ही मैं उसको पानी में डालूंगा तो वो कभी भी कंप्लीटली आयोनाइज नहीं होगा। अब जैसे जैसे मैं डाइल्यूशन करता जाऊंगा वैसे वैसे उसका आयोनाइजेशन बढ़ता जाएगा। दैट मीन्स वीक इलेक्ट्रोलाइट कभी भी कंप्लीटली आयोनाइज नहीं होते हैं नॉर्मल कंडीशंस पे, जिनकी वजह से वीक इलेक्ट्रोलाइट का CONDUCTANCE हमेशा और हमेशा और हमेशा कम रहेगा as compare to strong electrolyte. इस बात को याद रखना। तो इसका मतलब कभी भी कोई भी आपसे बोले कि CONDUCTANCE जो है वो स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट का ज्यादा होगा या वीक का, तो आप हमेशा क्या बोलोगे कि CONDUCTANCE तो हमेशा स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट का ही ज्यादा होगा, क्योंकि वो कंप्लीटली क्या हो रहे हैं, आयोनाइज हो रहे हैं। अब आते हैं ग्राफ की तरफ, जरा ध्यान से देखो, ये है मोलर CONDUCTANCE. हम कोई सी भी CONDUCTANCE ले सकते हैं, नॉर्मल CONDUCTANCE ले लो, मोलर CONDUCTANCE ले लो, इक्विवेलेंट CONDUCTANCE ले लो, हम यहाँ पे SPECIFIC CONDUCTANCE की लेकिन बात नहीं करते हैं। तो अब मोलर CONDUCTANCE का ग्राफ ये रहा, और ये रहा स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट का ग्राफ, और ये रहा वीक इलेक्ट्रोलाइट का ग्राफ। तो आप हर पॉइंट पर देख रहे होगे, हर पॉइंट पर जो molar conductance of strong electrolyte है वो हर पॉइंट पे ज्यादा होगी as compare to molar conductance of weak electrolyte पे। देखो इस पॉइंट पे भी देखो स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट की मोलर CONDUCTANCE इतनी है, लेकिन वीक इलेक्ट्रोलाइट की मोलर CONDUCTANCE बस इतनी है। तो इसका मतलब मोलर CONDUCTANCE स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट की हमेशा ज्यादा होगी, क्योंकि वो कंप्लीट आयोनाइज हो रहे हैं। अब यार देखो जरा, जैसे ही मैं राइट टू लेफ्ट जा रहा हूं तो हम डाइल्यूशन क्या कर रहे हैं, डाइल्यूशन को इंक्रीज कर रहे हैं। डाइल्यूशन इंक्रीज करने का मतलब वाटर ऐड कर दिया, जैसे जैसे आप वाटर ऐड करते जा रहे हो, आयंस के बीच का फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कम होता जा रहा है और मोबिलिटी ऑफ आयंस क्या हो रही है, बढ़ रही है। तो स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट में आयंस का फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कम हो गया और मोबिलिटी ऑफ आयंस भी बढ़ गई। इसका मतलब CONDUCTANCE क्या हो रही है डाइल्यूशन होने पे स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट की, बढ़ रही है। लेकिन जब मैं वीक इलेक्ट्रोलाइट की बात करता हूं ना, तो वीक इलेक्ट्रोलाइट में भी क्या हो रहा है, डाइल्यूशन करने पर inter ionic interaction, inter ionic interaction क्या है बिटवीन आयंस कम हो रहा है, जिसकी वजह से आयंस की मोबिलिटी हो रही है। लेकिन प्लस, प्लस जैसे ही आप वीक इलेक्ट्रोलाइट का डाइल्यूशन करते हो ना, तो इंटर आयोनिक इंटरेक्शन तो कम हो रही है, लेकिन उसके साथ साथ जो वीक इलेक्ट्रोलाइट है उसका डिसोसिएशन, बहुत कान खोल के सुनो, जो स्ट्रॉन्ग जो वीक इलेक्ट्रोलाइट है उनका इंटर आयोनिक इंटरेक्शन जो है मॉलिक्यूल का वो तो कम हो रहा है, लेकिन साथ साथ उसका डिसोसिएशन भी हो रहा है, यानी वो टूटते जा रहे हैं। इसका मतलब वीक इलेक्ट्रोलाइट को आप जितना ज़्यादा डाइल्यूट करोगे वो उतने ही ज़्यादा आयोनाइज होते जाएंगे, टूटते जाएंगे। और वो जितने ज़्यादा टूटते जाएंगे क्या नंबर ऑफ आयंस उतने ही ज़्यादा बढ़ते जाएंगे क्या? और जितने नंबर ऑफ आयंस बढ़ते जाएंगे उतनी CONDUCTANCE क्या होती जाएगी, इंक्रीज होती जाएगी। इसीलिए, इसीलिए डाइल्यूशन बढ़ने पर जो स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट है उसकी CONDUCTANCE ग्रेजुअली बढ़ रही है, देखो ग्रेजुअली बढ़ रही है, लेकिन जो वीक इलेक्ट्रोलाइट है उसकी CONDUCTANCE क्या हो रही है, रैपिडली इंक्रीज हो रही है, देखो रैपिडली इंक्रीज हो रही है। फिर भी ज्यादा तो किसकी रहेगी, स्ट्रॉन्ग की ही रहेगी, याद रखना। भले ही रैपिडली इंक्रीज हो रही है वीक इलेक्ट्रोलाइट की CONDUCTANCE, लेकिन ज्यादा तो फिर भी किसकी है, स्ट्रॉन्ग की रहेगी। और अगर मैं इन ग्राफ को फर्दर प्लॉट करूं तो यार आप लोग जरा खुद से मुझे देख के बताओ कि जैसे ही ग्राफ फर्दर प्लॉट करूंगा तो क्या वीक इलेक्ट्रोलाइट का कर्व जो है वो कभी भी इस एक्सिस को टच करेगा क्या? कभी भी इस एक्सिस को टच नहीं करेगा। इसका मतलब वीक इलेक्ट्रोलाइट 100% डिसोसिएट या आयोनाइज नहीं हो रहा, यानी वीक इलेक्ट्रोलाइट की आप लोग मैक्सिमम मोलर CONDUCTANCE या मैक्सिमम इक्विवेलेंट CONDUCTANCE नहीं निकाल सकते हो। लेकिन स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट का जैसे ही मैंने ग्राफ प्लॉट किया तो क्या वो इस लाइन को टच कर रहा है? कर रहा है। इसका मतलब आप स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट के लिए मैक्सिमम मोलर CONDUCTANCE या मैक्सिमम इक्विवेलेंट CONDUCTANCE निकाल सकते हो। तो ये जो चीजें मैंने बताई हैं यही सारी हमारी ऑब्जर्वेशंस है। देखो क्या लिखा है, on increasing dilution molar conductance of strong electrolyte not increase as much as compare to weak electrolyte. क्योंकि भाई जो स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट थे वो तो ऑलरेडी कंप्लीटली आयोनाइज हो चुके थे ना, लेकिन वीक में क्या हो रहा है, आयोनाइजेशन के साथ साथ डिसोसिएशन भी हो रहा है। Second point, conductance of strong electrolyte is always greater than conductance of weak electrolyte. बताया ना, स्ट्रॉन्ग का हमेशा ज्यादा होगा। Now the third point is on increasing dilution conductance of strong electrolyte gradually increases, gradually increases, but the conductance of weak electrolyte rapidly increases. क्यों? क्योंकि इंटरआयोनिक इंटरेक्शन तो कम हो रहा है लेकिन साथ में डिसोसिएशन भी हो रहा है सॉल्ट का।
Now the fourth point जो अभी बताया, अगर आप ग्राफ को फर्दर प्लॉट करोगे तो मैक्सिमम मोलर CONDUCTANCE आप स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट के लिए कैलकुलेट कर सकते हो, लेकिन वीक इलेक्ट्रोलाइट के लिए आप कैलकुलेट नहीं कर सकते। तो यही है बच्चों हमारा Debye huckel onsager curve, जो both weak and strong electrolyte के लिए हम लोग बनाते हैं। तो आज के लिए इतना ही, बाकी पढ़ेंगे नेक्स्ट लेक्चर में।